पंजाब के अमरित सर में मौझूद निरंकारी समागन में हुए ग्रेनेड हमले की जाँच चल रही है हमलावरों को गिरफ्त में लेने के लिए पंजाब पुलिस 80 चोटी का जोर लगा रही है लेकिन आप पार्टी विधायक एचस फुलका हैं जिन्हें इस साजिश के पीछे किसी और का हाथ नजर आ रहा है उन्हों इस हमले के पीछे देश के सेना अध्यक्ष विपिन रावत को जिम्यदार ठहराया लेकिन मामले को तूल पकड़ता देख तुरंत अपने बयान से पल्टी माली देखे ये रिपोर्ट सेना अध्यक्ष पर लगा निरंकारी हमलेकारों आप पार्टे विधायक ने दिया शर्मनाग बयान फिर मारा यूटन निरंकारी हमले पर दिये अपने बयान से पंजाब के आप विधायक एज़स फुलका सुर्खियों में आ गए है उन्होंने इस हमले के पीछे सेना प्रमुक विपिनरावत का हाथ क्या बताया चौत अर्फा आलोशनाओं में घिर गए आईए सबसे पहले सुनाते हैं वो बयान जिस पर अब फुलका ने पल्टी माल ली है इस बयान से केज़िवाल की आप पार्टी विवादों में घिर गई है विपक्ष ने जहां फुलका के बयान को शर्म नाक करार दिया तो वहीं पार्टी के बागी नेता कपिल मिश्रा ने तो ना सिर्फ केज़िवाल को आड़े हाथ लिया बलकि फुलका के खिलाफ देश द्रो का मुकद्मा दर्च करनी की भी मांग उठाई है यह बहुती शर्मनाक बयान है बहुती दुखत बयान है यह बयान देश की सेना को कमजोर करने वाला है ये बयान आतंकवादियों को बचाने वाला है ये बयान लोगों का भरोसा देश के सिस्टम और देश की सेना पर से उठाने की एक कोशिश है ये कोशिश है कि खालिस्तानियों को और I.S.I. वालों को लोग अब गुनेगार ना माने कोई तो है आम आदमी पार्टी में जो खालिस्तान के लोगों से और I.S.I. के लोगों से मिला हुआ लगता है अगर आम आदमी पार्टी के अर्विंद के जरिवाल इस बयान से सहमत नहीं है फूलका जी के खिलाफ तुरंत कारवाई होनी चाहिए उन्हें तुरंत पार्टी से बाहर निकाला जाना चाहिए अगर ये कारवाई के जरिवाल जी नहीं करते तो ये समझा जाएगा माना जाएगा कि इस बयान के पीछे अर्विंद के जरिवाल की हां है अर्विन केजरिवाल शामिल है अर्विन केजरिवाल का प्रश्य है फुलका जी के खिलाफ देशद्रों का मुकदमा दर्ज होना चाहिए और इसी बयायत पर फुलका ने अपनी ये टिपणी दी थी फिलाल ये देखना बाकी है कि फुलका की माफी मांगने के बाद क्या ये दिवाद थम पाता है या नहीं देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ